साथियों, जनल परिवहन के खेत्र में भारत का बहुत गवरव मई इतिहास रहा है, हमारी सम्रुद्ध विरासत रही है, हमारे यहां नौकाओं और जहाजों से जुड़े स्लोकों में बताया गया है दिर्गी का तरणी ही लोला, गत्वरा गामीनी तरी ही, जंगाला प्लावीनी चैव, धारीनी वेगीनी तथा दिर्गी का तरणी लोला गत्वरा गामीनी जंगाला प्लावीनी धारीनी वेगीनी हमारे हां जहाजों और नौकाओं के अलग-अलग आकार और प्रकार होते थे हमारे बेदों में भी नौकाओं जहाजों और समुद्र से जुड़े कितने ही मंत्रा आते हैं वैदिक काल से लेकर गुप्त काल और मौर्यकाल तक भारत के समुद्री सामर्थ का डंका पूरे विश्व में बज़ता था चत्रपती वीर सिवाजी महाराज ने इस समुद्री सामर्थ के दम पर ऐसी नवसेना का निर्मान किया जो दुश्मनों की निंद उड़ा कर रखती थी जब अंग्रेग भारत आए तो वो भारत ये जहां जो और उनके जरिये होने वाले व्यापार की ताकत से गबराए रहते थे इसलिए उन्होंने भारत की समुद्री सामर्थ की कमर तोड़ने का फैसला लिया इत्याद गवा है कि कैसे उस समय ब्रिटीज संसद में कानून बना कर भारतिये जहांजों और व्यापारियों पर कड़े प्रतिबंद लगाये दिये गए थे बारत के पास प्रतिबा थी अनुभव था लेकिन हमारे लोग इस कुटिलता के लिए मानसिक रुप से तयार नहीं थे हम कमजोर पड़े और उसके बाद गुलामी के कालखंड में अपनी ताकत को धीरे धीरे भुला बैठे अब आज हादी के अमरित काल में भारत अपनी उस खोई हुई शक्ति को वापस ला रहा है उस उर्जा को फिर से जगा रहा है साथियों आज 2 सितंबर 2022 की एतिहासित तारिक को इतियाज बदलने वाला एक और काम हुआ है आज भारत ने गुलामी के एक निशान गुलामी के एक बोज को अपने सीने से उतार दिया है आज से भारतिय नव सेना को एक नया द्वज मिला है अब तक भारतिय नव सेना के द्वज पर गुलामी की पहचान बनी हुई थी लेकिन अब आज से छत्रपति सिवाजी महराज से प्रेरित नव सेना का नया द्वज समंदर और आस्मान में लहरा आएगा कभी रामधारी सी दिनकर्जी ने अपनी कविता में लिखा था नवीन सूर्य की नई प्रभा नवीन सूर्य की नवीन प्रभा नमो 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 सुधंत्र भारत की द्वजा नमो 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 आज इसी द्वज बंदना के साथ मैं ये नया द्वज नव सेना के जनक छत्रपति भीर सिवाजी महराज को समर्पित करता हूँ मुझे विश्वास है भारतिय की दाकी भावना से ओध प्रोथ ये नया ध्वज भारतिय नव सेना के आत्मबल और आत्म सम्मान को नई उर्जा देगा